Good morning to all of you in today's lecture of steam. आज बेसिकली हम ये समझेंगे कि Steam के बारे में कौन-कौन सी क्रिटिकल चीज़ें हैं, उसकी कौन-कौन सी Critical Properties हैं जो हमको पता होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी रहता है। अलॉन्ग विद that Steam से रिलेटेड बेसिकली कौन-कौन से Major Hazards होते हैं। So starting with today's lecture, अगर आपको मेरे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा पॉसिबल है उतना ज़्यादा दूसरों से शेयर कीजिए। सबसे पहले हम समझते हैं हीटिंग कर्व क्या होता है वाटर का। हीटिंग कर्व काफ़ी ज़्यादा इजी होता है। एक तरफ आपका टेम्परेचर होता है, एक तरफ आपका हीट होता है। यहाँ पे मेरे पास में माइनस ट्वेंटी डिग्री पे आइस है। सबसे पहले आप उसका टेम्परेचर राइज करेंगे तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड तक जाएंगे। जब आप पर्टिकुलर टेम्परेचर रेज करते हैं तब जो हीट होती है वो होती है आपकी सेंसिबल हीट। तो यहाँ पे आपको सेंसिबल हीट देनी है। आफ्टर that zero degree पे ही आइस जो है वो वाटर में कन्वर्ट होती है। तो जब सेम टेम्परेचर्स पे फेज चेंज होता है तो वहाँ पे जो हीट आपको देनी रहती है वो होती है लेटेंट हीट। यहाँ पे आपको लेटेंट हीट प्रोवाइड करनी है। आफ्टर that again water को जीरो से हंड्रेड डिग्री हीट करना है। यहाँ आपको लेटेंट, यहाँ आपको स्पेसिफिक हीट देना है। Then water को हंड्रेड डिग्री पे Steam में कन्वर्ट करना है। यहाँ पे आपको अगेन लेटेंट हीट प्रोवाइड करना है। ये पूरा का पूरा कर्व होता है जो आपको एटलीस्ट पता होना चाहिए Steam से रिलेटेड। इस डायग्राम में आप देखेंगे तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ये देखिए जितनी भी हॉरिजॉन्टल लाइंस हैं ये आपकी लेटेंट हीट होती हैं, जो आपकी स्लैंटेड लाइंस हैं ये आपकी होती हैं बेसिकली स्पेसिफिक हीट। अब सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी की हम बात करते हैं तो वो समझिएगा Steam की। ये कुछ डाटा है जहाँ पे एक पहला दिया है टेम्परेचर डिग्री सेंटीग्रेड में, सेकंड फेज दिया हुआ है, थर्ड में आपका एंथैल्पी है और फोर्थ में आपका स्पेसिफिक वॉल्यूम है। ये स्पेसिफिक वॉल्यूम बेसिकली ये बता रहा है कि एक मीटर क्यूब स्पेस में आपका कितना वॉल्यूम मटेरियल का प्रेजेंट होगा। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे अगर आप देखेंगे तो मेरे पास में वाटर रहता है जिसका स्पेसिफिक वॉल्यूम है point zero zero one, means एक मीटर क्यूब में point zero zero one K G water मेरा आता है। सेम हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे भी वाटर का आप देखेंगे तो स्पेसिफिक वॉल्यूम बिल्कुल सेम रहता है, बट जैसे ही मैं इसको Steam में कन्वर्ट करता हूं तो ये वॉल्यूम मेरा one point six seven three हो जाता है। इसका मतलब है हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड पे एक मीटर क्यूब में मेरा one point six seven three K G steam आती है। अगर आप इन दोनों स्पेसिफिक वॉल्यूम्स को डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा one point six seven three divide by point zero zero one means one six seven three. इसका मतलब ये होता है कि वाटर जैसे ही Steam में कन्वर्ट करता है, समझिएगा, वाटर जैसे ही Steam में कन्वर्ट करता है, when water evaporates, वो सोलह सौ टाइम एक्सपेंड्स कर जाता है। It expands sixteen hundred times larger in volume to become steam.
दोबारा क्लियर कीजिएगा, पानी जैसे ही Steam में चेंज होता है वो 1600 टाइम्स एक्स्ट्रा वॉल्यूम ऑक्यूपाई करता है। इसीलिए आप बॉयलर्स का यूज़ करते हैं जो हाई प्रेशर में Steam को रखते हैं, because water Steam में कन्वर्ट होते ही एक हाई प्रेशर आपका सिस्टम पे जनरेट करता है। ये आपका रेशियो 1673 टाइम्स अप्रॉक्सीमेटली होता है। Steam ये हमारी मेजर यूटिलिटी है जिसको हम जगह जगह पे यूज़ करते हैं। पूरे केमिकल प्लांट्स में ये सबसे क्रिटिकल यूटिलिटी मानी जाती है, because आपके रिएक्शंस जो भी हाई टेम्परेचर प्रेशर पे आपको करवाने हैं उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट रोल Steam प्ले करता है। इसमें सबसे बड़ी चीज़ ये रहती है कि आप इसके प्रेशर को कंट्रोल करते हुए इसके टेम्परेचर को आप वेरी करवा सकते हैं। इसका यूज़ किया जाता है डिचोकिंग में, cleaning, humidifications, purging in vent lines, power generations में। ये कुछ जस्ट एग्जांपल्स दिए हुए हैं, वो मैं ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं बताऊंगा। अब बात करते हैं हैजार्ड्स की। तो सबसे पहले बात करते हैं हैजार्ड कंडेंसिंग Steam के क्या हैजार्ड्स होते हैं। इसके लिए सबसे बेस्ट एग्जांपल है, अगर कोई वेसल है, किसी वेसल को आपने पूरा का पूरा स्टीमिंग किया है, आफ्टर that अगर आप उस वेसल को किसी गैस वैस से पर्ज नहीं करके प्रॉपर तरीके से खाली नहीं करते हो और आप उसके सारे वॉल्व बंद कर देते हो, तो पहले ही मैंने आपको बताया कि Steam जो वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती है वो 1600 टाइम्स ज़्यादा होता है इन कंपैरिजन टू वाटर। अब जैसे ही Steam आपकी कंडेंस होगी तो वो क्या करेगी, आपके पूरे के पूरे सिस्टम में एक सडन वैक्यूम क्रिएट कर देगी। अगर आपने किसी वेसल को Steam पूरा मार के उसके सारे वॉल्व्स बंद कर दिए हैं, इंडस्ट्री में कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, तो वेसल्स की आपकी ये हालत होगी, वो वेसल्स अंदर सडन वैक्यूम क्रिएट होगा और वो वेसल आपके पूरे के पूरे पिचक जाएंगे। इसीलिए जब भी आप Steam पर्जिंग करते हैं किसी भी वेसल्स पे तो ये ध्यान रखिएगा कि उसका जो कंडेंसेट है Steam पूरी तरीके से आपके सिस्टम से खाली हो जाए। Steam ठंडी होने के बाद में उस टाइम आपके वेंट वॉल्स खुले रहें। आफ्टर that आप पूरा का पूरा जो भी कंडेंसेट वाटर है उसको भी बाहर ड्रेन करके अपने सिस्टम को प्रॉपर तरीके से नाइट्रोजन या फिर और कोई एयर पर्ज करके आप अपने पूरे सिस्टम को क्लीन कीजिएगा। अब Steam से सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ ये रहती है कि Steam हाई प्रेशर पे होती है, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। अब हाई प्रेशर में आपका दो चांसेस होते हैं। सबसे पहला चांस ये रहता है कि हाई प्रेशर Steam मीन्स वो जिन भी पाइपलाइन से, जिन भी गैस्केट से, जहाँ जहाँ से फ्लो कर रही होगी वहाँ पे आपका हाई प्रेशर कॉन्टिन्यूसली रहता है। भले ही आपकी गैस्केट, पाइपलाइंस, होस पाइप्स सारे सेम प्रेशर पे डिजाइंड होते हैं, बट धीरे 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 एट अ टाइमिंग उनकी जो स्ट्रेंथ होती है वो धीरे धीरे डिक्रीज करने लग जाती है। इसीलिए एक पर्टिकुलर टाइम के बाद में आपको जो पाइपलाइंस है इनकी दोबारा एक बार स्ट्रेंथ चेक करवानी रहती है। पाइपलाइंस हो गई और होज हो गई, because इनके लीकेज, सडन लीकेज होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
Static charge, अगर आपकी हाई स्पीड में Steam कहीं पे जा रही है और हिट कर रही है तो वहाँ पे स्टैटिक चार्ज जनरेट होने के भी चांसेस होते हैं। ऐसे इंसिडेंट्स कम है but few incidents are there जहाँ पे आप ऐसा पाएंगे कि Steam की वजह से स्टैटिक चार्जेस जनरेट हुए हैं। तो जहाँ पे भी आप ऐसा कर रहे हैं वहाँ पे थोड़ा प्रॉपर अर्थिंग का आप ध्यान रखिएगा ताकि आपका जो सिस्टम है उसमें किसी भी तरीके से स्टैटिक चार्ज जनरेट होता भी है तो वो प्रॉपर तरीके से अर्थ हो जाए। अगला सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम जो आप सबने फेस किया होगा, water hammering in steam lines. आपका Steam की जो लाइंस रहती हैं उनमें क्या रहता है, जब आप प्लांट स्टार्ट करते हैं या फिर जब आप, अ, शटडाउन से जब स्टार्टअप मोड में आते हैं तो कई बार आपने ये देखा रहेगा कि हैमरिंग काफ़ी तेज़ आवाज़ें आप लोगों ने ऑब्जर्व की होंगी Steam की लाइंस में। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये रहता है कि Steam की एक प्रॉपर्टी है कि वो आपकी कंडेंस हो जाती है। अब आपको फ्लो करना है Steam, उसी लाइन में आपका कंडेंसेट वाटर भरा हुआ है तो वो क्या करेगा, Steam को अपने थ्रू पास होने नहीं देगा। ये देखिए, ये तीसरा सिनेरियो आप देखिए, ये बीच में पानी आ गया है तो वो Steam को अपने थ्रू पास होने ही नहीं देगा। इस वजह से क्या रहेगा कि एकदम से काफ़ी तेज लाइंस में आपको आवाज़ सुनाई देगी और आपके गैस्केट से जो गैस्केट या पाइपलाइन से फेलियर होने के चांसेस जो होते हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब हम बात करते हैं अगला इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, Steam burns, जो Steam का सबसे बड़ा हैजार्ड होता है। Steam की लाइंस में काफ़ी हाई टेम्परेचर रहता है, इसीलिए याद रखिएगा कि वो लाइंस आपकी प्रॉपरली इंसुलेटेड होनी चाहिए, स्पेशली इजेक्टर के आसपास में जो आपकी लाइंस होती हैं। अगर ये लाइंस आपकी प्रॉपरली इंसुलेटेड नहीं होंगी और किसी आदमी ने उसको टच कर लिया तो उसको हैवी बर्न्स होने के चांसेस होते हैं। और याद रखिएगा कि जो Steam का बर्न होता है वो in comparison to hot water काफ़ी ज़्यादा होता है, because जो आपकी Steam होती है, होती है ये आपकी पेनिट्रेट करती है upper layer of skin known as epidermis to the lower layer of skin. ये आपकी अपर से लोअर लेयर तक इजिली पेनिट्रेट करती चली जाती है। इसी वजह से इसका जो होने वाला बर्न होता है वो काफ़ी सीवियर बर्न होता है। Last but not the least, आप सबने देखा होगा कि Steam की लाइंस में बेसिकली U bends दिए जाते हैं। इसके भी पीछे एक प्रॉपर रीज़न होता है। जब आप पाइपलाइंस लगाते हैं तो आप पाइपलाइंस बिल्कुल एक स्टैंडर्ड टेम्परेचर पे लगाते हैं, मीन्स आप रूम टेम्परेचर्स पे सारी पाइपलाइंस आप इंस्टॉल करते हैं। बट Steam हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर पे आपकी पाइपलाइन से फ्लो करेगी, मीन्स यहाँ पे कॉन्सेप्ट आएगा थर्मल एक्सपेंशन। कोई भी आपका मेटल है, जब आप उसका टेम्परेचर रेस करोगे तो वो एक्सपेंड होगा और ड्रॉप करोगे तो वो कंप्रेस होगा। तो हमको ये चीज़ ध्यान में रखना है कि जो भी पाइपलाइंस में मेरा Steam फ्लो कर रहा है, जब वो एक्सपेंड करेगा तो वो एक्सपेंशन की वजह से आपका जो भी गैस्केट्स हैं या फिर जो भी आपकी लाइन है वो कहीं से भी बल्ज हो सकती है। इसी को ध्यान में रखते हुए इस तरीके से यू बेंड्स दिए जाते हैं। इन यू बेंड्स का खाली एक ही काम रहता है, in case of thermal expansion ये उस एक्सपेंशन को अपने अंदर उस शॉक को ऑब्जर्व कर लेता है और आपकी लाइंस को डैमेज होने नहीं देता है। ये जो भी वहाँ से आने वाला स्ट्रेस है वो सारा का सारा स्ट्रेस ये यू बेंड्स आपके झेल लेते हैं और आपकी पाइपलाइंस को डैमेज होने से या फिर फ्रैक्चर होने से बचा लेते हैं। और सबसे बड़ी चीज़ है कि Steam को प्रॉपर तरीके से हैंडल करने से और ये जितनी भी मैंने प्रॉपर्टीज़ बताई हैं इनको ध्यान में रखने से कभी भी कोई भी मेजर एक्सीडेंट या इंसिडेंट Steam से रिलेटेड नहीं होगा। सो होप आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट लेक्चर में I will be back with a new topic. Till then good bye and have a nice day.